सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष नारद भक्ति सूत्र के तृतीय अनुवाक के तेईसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यह तेईसवां सूत्र कहता है, तत्विहीनम जाराणामीव, अर्थात उसके विहीन हो जाने से, यानी भगवान के महात्म ज्ञान से रहित हो जाने से जाराणामीव, यानी जिस तरह से जो जार जो प्रेम करते हैं, जार यानी जो वैश्याएँ होती हैं, तो उस तरह से जो प्रेम करती हैं वैसा प्रेम हो जाता है। यानी हम लोग सामान्यतः कहते हैं ना कि बहुत प्रेम करते हैं, बहुत प्रेम करते हैं, तो ये कौन सा प्रेम होता है? इसमें काम वासना शामिल होती है। जैसे उल्टा स्त्रियां करती हैं या जो ऐसे पुरुष होते हैं, जार जार पुरुष, जो स्त्रियों के ऐसे स्त्रियों के चक्कर में रहते हैं, तो उनके भीतर में क्या सिर्फ वासना होती है, शरीर को पाने की भूख होती है, और वे जो हैं उनके भीतर में उसके प्रति कोई प्रेम इस तरह नहीं होता है, क्योंकि वहाँ भगवान का उनका स्मरण भी नहीं होता है। तो जिस व्यवहार में भगवान का स्मरण नहीं हो, भगवान के महात्म्य का स्मरण नहीं हो, तो वह व्यवहार प्रेम नहीं कहा जाता है। प्रेम को यहाँ पर नारद जी बहुत अच्छे ढंग से समझा रहे हैं। जैसे पिता और पुत्र का जो प्रेम है, पति पत्नी का प्रेम है, भाई बहन का प्रेम है, भाई भाई का प्रेम है, इस तरह से जो सांसारिक प्रेम है उसमें भगवान का महात्म्य नहीं होता है, उनके मन में कोई इसका स्मरण नहीं होता। इसलिए ये सब सारे प्रेम जो हैं वो वैश्याओं के प्रेम की भांति हैं, वो जार पुरुषों के प्रेम की भांति है। यानी उसमें सिर्फ देह भोगने की वासना होती है, जहाँ भगवान के स्वरूप का वर्णन नहीं हो, भगवान के स्वरूप का चिंतन नहीं हो, भगवान के उपदेश का चिंतन नहीं हो, भगवान के सिद्धांत का चिंतन नहीं हो, भगवान के लोक का चिंतन नहीं हो, भगवान के नाम का गुणगान नहीं हो, जहाँ पर दिल उनमें न रमा हो, तो उस तरह का कोई भी व्यवहार किसी भी प्राणी के प्रति क्यों न हो, उसे भक्ति नहीं कहते हैं।
उसे प्रेम नहीं कहते हैं। तो और जिसे भी ब्रह्म ज्ञान नहीं है, वह तो शुद्ध भक्ति भला कैसे कर सकता है? तो जिसे भगवान के प्रति अटूट श्रद्धा विश्वास है, प्रेम है, उसी में अनन्य भक्ति होती है और वे ही पुकारते हैं, दिल से प्रेम से पुकारते हैं और वे उन्मादी हो जाते हैं और वे इस तरह से पुकारते हैं कि अश्रुधारा बहती है, रोमांच हो जाता है, विह्वल हो जाते हैं, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, नाचते हैं, गाते हैं, हंसते हैं, रोते हैं। तो वह ईश्वर के प्रेम में इतने डूब जाते हैं और जिनमें वो भाव नहीं है तो उसके विषय में नारद यहाँ कहते हैं कि वह जार के प्रेम जैसा है। भक्ति में अनुराग होना चाहिए और ऐसा अनुराग जिसमें ईश्वर के प्रति प्रेम भाव हो, वैसा अनुराग होना चाहिए। तो यही भगवान पुरुषोत्तम का संग लाभ होगा, तब ऐसे जो भक्ति होती है वह भक्ति ही फलदायी होती है, वही भक्ति परमानंददायी होती है। यही यहाँ पर इनका उपदेश है।